गुद मॉर्णिंग एब्रीबन दिस इज मनीशा वेलकम बैक टू मेर चैनल डी ब्राइडल हेर केर पार्ट टू में मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हूं हेर मास्क यह हेर मास्क सबसे फर्स्ट तो आपके वालों का गिरना रोकेगा बहुत जादा हेर फॉल हो रह जिनके बाल तो ठीक रहते हैं बाल अगर आपने वाश कर लिया तो वह अच्छे रहेंगे लेकिन इसके वाइली हो जाता है एक दो दिन पर जाता है वाज़े से आप को भी हेरे स्टैन सरी समय पे नहीं कर सकते हैं एक दो दिनों के बाद आपको हैर वाश करना पड़ता है में और प्रोडक्शन ज्यादा होता है तो अगर आवसकता से ज्यादा कुछ भी हो तो सही नहीं है अगर ज्यादा भी हो तो सही नहीं है बहुत कम हो तो बिल्कुल ड्राइब हो जाएंगे तो इससे भी बाल गिरता है तो ज्यादा या कम जो भी होता है उसको ये बैलेंस क सकी है या सो के उठे दूसरे धिन तो हम उसको आसानी से connection कर बादे हैं North इस तरह से आपके भी हैर जाते हैं उसे जबर्दस्ति खीच-खीच कि सीथा करना है इससे भी बहुत बार टूठते हैं आप मोटे वाले हिस तरह के कॉम लेकर हमेसा व्हुरू कीजिए और नीचे से उपर की तरफ करना है तो सब्सक्राइशे पर क्या यह Sao के साथ आपके बाल पू चाहे कितने भी खराब वाल − डल हो गए हो आपके बादों को शिल्की और साइनी बनाएगा, तो आज मैं बात करीं, फ्लाकसी रिच बीच भी कहते हैं, मैं बनाने वाली हूँ, अल्सी के बीच का हैर मास्क, यह बहुत ही अच्छा हैर मास्क होता है, इसे आप स्किन पे भी उज्च कर सकते हैं, इसका स्किन केर में भी बहुत अच्छा रिजल्ट है और हेल्थ प्रॉब्लेम जो आपकी है तो उसमें भी अलसी के भीज को हम लोग कई तरह से खाने के काम मेलाते आयरुवेदिक मेडिशीन गया आयरुवेड के तरीके से हम लोग इसकी रेमेडिस बनाते हैं तो बहुत ज्यादा गुन है इसमें बिल्कुल आसान है इसमें किसी भी पास दस चीजों की ज़रत नहीं है सिर्फ एक या दो चीजें हमें चाहिए उसी से चार पास से दस मिनट में बनके त्यार हो जाएगा मैंने कोशिस की है कि कम से कम इंग्रीडियंट के साथ आपको बना के दिखाओं जिससे आप लोग आ अर्च भी नहीं होने वाला है और आपको आसानी से मिल भी जाएगा इसमें भी वही बात है बहुत कम खट के साथ ये हैर मास्क आपकबन के तयार हो जाएगा तो चलिए मैं दिखाती हूं आप लोगों को किस तरह से मैंने अन्सी के बीज का हैर मास्क बनाया और उसका अप न्साशनी का तया अ कि यहां पे मैं दो गलास पानी डाल套ी के जहां अ या मैंने दो गलास पानी डाल दीन इसे गया लाचे न चाड़ा दो झगी गास को मीडियम घटप जातो पर चादब मिज आटाओं पर जैसे पानी दर्म हो जाएगा उसके बाद में और लसी कें साथ साथी में मेत्री दानिय का पाउडर भी एक जमस डाग दूगी थोड़ी थोड़ी देर में मैं इसे स्टर कर दूगी धीरे धीरे ये बॉयल होगा और फिर लास्ट में लगेगा कि जेल लाइक कंसिस्टेंसी होगी इसकी तब हम इसे उतार लेंगे अमेजिंग प्रोपरटी होती है यह सोर्स है इसमें नैचरल केरिटीन भी उता है जो कैरेटीन करने जाते हैं वह इसमें नैचरल होता है अलसी के पीज में फाइवर कैल्सियम मेंडिस हैं इसमें पाई जाते हैं कि हलसी के बीज को हम कई तरह से खाने के काम में भी लाते हैं इसे रोष्ट करके पाउडर पना के रख लेते हैं और यह थोड़ा-थोड़ा सा गाढ़ा होता जा रहा है है जल्दी-जल्दी से पकाने में ऐसा होता है कि जितने से भी गुन होते हैं अलसी के बीज के या मेथी के इस तरह के बहुत सारे हम बनाते हैं तो उसके सारे गुन नहीं आपाते हैं इसलिए हम लोग मीडियम हिट पे इसे बनाते हैं धीरे-धीरे यह जल फॉर्म में आता जा रहा है अभी थोड़ी देर और होगा और सबसे बड़ के बीज का मास्क बना के जब आप अपने बालों पे लगाते हैं तो यह बिल्कुल हेयर टॉनिक का काम करता है इसमें बीटमिन बीवन बीटमिन इप आया जाता है बिल्कुल तेयार हो चुका है तो इसे मैं फटा-फट से छान लूंगी अगर थोड़ी देर के लिए भी छ चल रहा होगा चोटी सी चननी इसले में धीरे-धीरे डाल दए हो अभी तो आडाम से हो जा रहा है लेकिन थोड़ी दे रखने के बाद यह इतनी आसानी से नहीं चलेगा अधर चनी साथ नहीं चान पा रहे हैं तो इसे किसी साफ कपरे में इस तरह से लपेट के और फिर इ दो दानी है इसमें इसको में हाथ से निकाल दूंगे अभी अब यह बिल्कुल थंडा हो चुका है तो इसमें मैं एक चमच कोकोनटर मेक्स कर दूंगे कर दो दूंगे कर दो दूंगे कर दो कर दो कर दो कर दो इसे मैंने हैर मास्क बनाया उसको अपने बालों पर एपलाई किया और 45-50 मुनिट तक अपने हैर पर रखा उसके बाद मैंने वाश कर दिया हैर को वाश करने के लिए सिर्फ मैंने शैंपू लिया है शैंपू इसलिए क्योंकि मैंने उसमें कोकोनट ओयल भी डाल दिया था तो जब आप तेल लगा लेते हैं तो उसके बाद शैंपू लगाना जरूरी हो जाता है कंडिशनर नहीं लगाना है असका हैर मास्क मैंने बहुत ही आसाली से बना लिया इसमें दो-चार चीजों की ज़रत बिल्कुल भी नहीं थी मेथी के दाने भी आपका मन है तो डालिए नहीं मन है, तो मद डाली गोपता है कि मेथी के दाने का पॉड़र्टक्त हा मेरे पास तो मैने डाल दिया, अगर आपके पास बोथ है. एसे भी बना सकते हैं. सब आप अल्सी बीज को डाल दिए, उसमें पानी बनाने में तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और आसानी से बन जाता है लेकिन लगा के रगने के लिए कुछ टाइम चाहिए हमारे पास तो हमें क्या करना है कि कुछ काम आप पहले छोड़ दीजे बीच में लगा लीजे उसके बाद आप आसानी से एक गंटे काम कर लीजे और जाके वोश कर लीजे उसके बाद मास्क आपको बीच में दो बार लगाना है अगर बेटर रिजाट्स आते और जल्दी जाते हैं तो यह दो बार लगाए अगर बिल्कुल भी टाइम नहीं है तो कमस्तम एक वार तो जरूर लगाए प्री ब्राइडल हैर केर में मैंने इसलिए बताया है कि अगर आप एक महीने भी लगातार इस मास्क को कर लेते हैं वीग में दोगा तो आपके बाल बहुत ही अच्छे हो जाएंगे मैंने हैर केर पार्ट वान और पार्ट दोनों में जो चीजे बताई है उसमें नीम का ते अगर बियार होता है तो बिल्कुल जल फॉर्म में आ जाता है वह हाथ से अगर आप टच करते हैं उसी समें आपको लगेगा यह लगाने से कितने बाल सिल्की हो जाएंगे बिल्कुल एलोवेरा जल के जल से लगता है तो जिनके बाल ज्यादा थिन और पतली हो गए इसकार लंबे समय तक और अच्छा बना रहेगा फार लगाने से मेरे बालों में भी काफी शाइन आ गई है मैंने फ्री प्राइडल सीरीज में हैर केर और स्किन केर की बहुत ही अच्छी होम रेमेडिज आप लोगों के साथ सेर की है अगर आप लोगों को वीडियो को परसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और ज्यादा से ज्यादा स झाल